radhe krishna friends, welcome करती हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। तो आज हम अपने कान्हा जी के लिए एक और बेहतरीन ड्रेस बनाने जा रहे हैं। तो जिसके लिए मैंने टू कलर्स का फैब्रिक यूज़ किया है। ये देखिए, ये मजेंटा कलर का है और एक मेरे पास जो है ग्रीन कलर का है। तो आइए देर ना करते हुए इस ड्रेस को बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम जो है इसका टॉप बनाएंगे। तो टॉप के लिए हमें हमारे चाहिए कान्हा जी। तो ये मैंने मेरे कान्हा जी ले लिए हैं। इनका आप जो है शोल्डर टू शोल्डर माप करोगे। तो इस ये देखिए, इंची टेप की हेल्प से मैंने इस तरह से माप करना है। ये मान लो डेढ़ इंचज़ का है तो ये मैंने दो इंचज़ का फैब्रिक लेना है। और यहाँ से लेकर बैक तक का कंप्लीट, जैसे कि तीन इंचज़ का है तो मैंने चार इंचज़ का लेना है। तो उसके अकॉर्डिंग आपको ये वाला जो है स्ट्रिप कट कर लेनी है। तो आपको स्ट्रिप लेनी थी दो बाय चार इंचज़ की, क्योंकि ये वाला जो है लंबाई है ये इस तरह से बैक साइड में भी चली जाएगी और ये वाली जो है हमारे कान्हा जी की विड्थ रहेगी। ये थोड़ी मैंने अभी ज़्यादा कट की है। तो मैंने अभी इसको जो है डबल फोल्ड किया है और यहाँ पे इसको फिर से फोल्ड किया। यहाँ से हम अपने कान्हा जी की आर्म्स का जो है पोर्शन निकाल देंगे इस तरह से, और हम एक जो है कट मिडल में लगाएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे हम थोड़ा सा हल्का सा राउंड कट लगाएंगे ताकि जो है कान्हा जी की नेक इजीली आ जाएगी। तो हम इसको इसी तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे इस तरह से हमने छोटा सा कट लगाना है और यहाँ तक पूरा कट कर देना है। तो ये देखिए, ये आ गई हमारी शर्ट की कंप्लीट लुक। तो अब हमें क्या करना है कि कोई भी आप जो है ले लीजिए फैब्रिक, मैं ग्रीन कलर का ले रही हूँ इसके मैचिंग। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे एक जो है स्ट्रिप ऐड करनी है। बैक साइड से मैंने पहले स्ट्रिप ऐड करनी है। यहाँ से इस तरह से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे सभी जो है स्टिचेस मिडल वाली लाइन पे जो भी आते हैं यहाँ से लेकर यहाँ तक घूमते हुए आएगा ये। तो ये मैं स्टिच लगा लेती हूँ। तो ये देखिए, बैक साइड में मैंने इस तरह से अंदर वाली साइड में जो है एक स्ट्रिप ऐड की थी। अब मैंने इसको फ्रंट वाली साइड में लाना है और सेम जो है फोल्ड करके इस तरह से यहाँ पे मैंने स्टिच लगा देना है। तो ये बहुत सी सुंदर सी बाउंड्री बन जाएगी। ये जो आएगा पोर्शन आप फ्रंट साइड में भी कर सकते हो, अदरवाइज बैक साइड में भी कर सकते हो। तो ये देखिए, अब तक की इसकी लुक ये है। यहाँ पे मैंने नीचे वाली साइड भी हेमिंग कर ली है और इन दोनों साइड्स में भी हेमिंग कर ली है। अब मैंने क्या किया कि एक जो है आपने सर्कल की शेप में, ये देखिए इस तरह का कुछ जो है आपने कट करना है। तो उसकी मैंने दो पार्ट किए हैं, सेमी सर्कल हो गया कंप्लीट। ये सेमी सर्कल भी नहीं है, जस्ट शेप इस तरह की आपने ड्रॉ करनी है। तो इसको मैंने कुछ इस तरह से करते हुए बारीक बारीक जो है मैंने सिलवटें डालनी है और यहाँ पे बाजू की जगह पे ऐड करना है और बाकी जो मेरा बचेगा उसकी मैंने इस तरह से ही मुड़ाई करके हैमिंग कर देनी है। तो दोनों साइड में मैं ये लगा लेती हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरह से जो है चुनटें डलकर ये वाली जो बाजू लगेगी। अब हमने क्या करना है, यहाँ पे बैक साइड की ओर करके फिटिंग वाला स्टिच जो है लगा लेना है। तो उसके बाद हम जो है पजामा रेडी करते हैं और इसको डेकोरेट करते हैं। तो ये देखिए ये टॉप जो है रेडी हो चुका है। यहाँ पे आप वेलक्रो टेप या फिर टिच बटन हुक कुछ भी लगा सकते हैं। उसके बाद अगर आप इस साइड से पहनाना चाहिए तो इस साइड से पहना सकते हैं, जिस मर्जी साइड से आप इसको इजीली पहना सकते हैं। अब आई बारी इसको डेकोरेट करने की, तो डेकोरेट करने के लिए हमें लेना है एक जो है कोई भी रेक्टेंगुलर पीस। तो रेक्टेंगुलर पीस लेने के बाद हमने कुछ इसको इस तरह से फोल्ड करना है, इसमें जो है प्लेट्स डाल लेनी है। तो ये देखिए यहाँ पे बिल्कुल सेंटर पॉइंट में हमने जो है धागे की हेल्प से इसको टाई अप कर देना है। तो ये बहुत सुंदर सी बो बनकर रेडी हो जाएगी। तो इसको, इस बो को हम यहाँ पे इस तरह से लगा देंगे। तो ये देखिए बो को लगाने के बाद, तो ये देख सकते हैं बो को लगाने के बाद ये कुछ इस तरह की लुक देगा। अब बारी आती है पजामा की। तो पजामा बनाने के लिए मैंने फैब्रिक लिया है नाइन इंचज़ के अप्रोक्सीमेटली, और यहाँ से आप जो है आप लेंथ किसी भी साइज़ के अकॉर्डिंग अपने कान्हा जी के साइज़ के अकॉर्डिंग ले सकते हो। इसमें मैंने क्या किया, अगर आप सिंपल पजामा बना रहे हो तो आपको दोनों साइड में हेमिंग करनी है, अदरवाइज़ आप एक साइड में हेमिंग कर लीजिए। एक साइड में मैं डिज़ाइन डाल रही हूँ, तो डिज़ाइन हम किस तरह का लेंगे, एक मैंने जो है सेम मर्जेंटा कलर की स्ट्रिप ली है, तो इसको मैंने कुछ इस तरह से फोल्ड किया और यहाँ पे हम प्लेट्स डालेंगे। तो ये जो है हमारे पजामा के बिल्कुल नीचे की तरफ से आएगी, जैसे कि पैरेलल वगैरह होते हैं ना, तो वो ये वाले लुक देगा पजामा। तो उसके अकॉर्डिंग पहले सबसे पहले मैंने एक साइड तो हेमिंग कर ली है, दूसरी साइड में मैंने यहाँ पे प्लेट्स डालकर इस तरह से इसको रेडी कर लेना है। बैक साइड में डालेंगे तो इसको सीधा करेंगे तो इस तरह से आ जाएगा। तो ये देखिए ये मैंने डिज़ाइनिंग जो है यहाँ पे कर ली है प्लेट्स डालकर। अब मैंने लिया है थ्रेड वाला इलास्टिक। ये देखिए आपके पास कोई भी अगर जो है पतला वाला इलास्टिक है तो आप उसको इसमें इंसर्ट कर सकते हैं। तो अब मैंने इसको इसमें जो है नीडल की हेल्प से डाल दिया है। तो इसको बैक साइड से करते हुए इस तरह से यहाँ पे स्टिच अब मैं लगा दूँगी और फिर इलास्टिक को जितना भी आपके कान्हा जी की कमर है उसके अकॉर्डिंग रखकर नोट लगाकर कट कर देंगे इसको। तो इलास्टिक के कट होने के बाद यहाँ पे मैंने जो है स्टिच लगाकर इसको अटैच कर लिया है। अब मैंने क्या करना है, जहाँ पे मैंने स्टिच लगाया था दोनों को जोड़ने के लिए वो मैंने मिडल में करना है। अगर आप इसको ऐसे भी रखना चाहते हो तो एज it जो है लहंगा वाली चोली होती है उसी टाइप से आप कान्हा जी को पहना सकते हो। अदरवाइज़ आपने क्या करना है, इसको मिडल में रखना है। यहाँ पे इस तरह से जो है वी स्टिच लगाना है हमने, ताकि इसकी पजामा की प्रॉपर लुक आ जाए। वी स्टिच में हमने इसको दो बार स्टिच लगाया और जो एक्स्ट्रा नीचे वाला फैब्रिक होगा उसको यहाँ वाला कट कर देंगे।
तो देखिए स्टिच लगाकर मैंने यहाँ से कट करके इसको सीधा किया तो ये देखिए कुछ इस टाइप का जो है हमारा पजामा की लुक आ जाती है। तो ये ड्रेस यहीं पे कंप्लीट होती है। इस बो को जस्ट हमने अटैच करना है। इसके ऊपर आप पर्ल्स वगैरह लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। राधे राधे फ्रेंड्स।